बदलते समय में नान खटाई पैकेट में बेची जाने लगी है, इस वजह से फ्रेश नान खटाई वाला स्वाद अब नहीं मिल पाता। अगर आप फ्रेश नान खटाई खाना चाहते हैं और अपने बच्चों को खिलाना चाहते हैं तो ये नान खटाई आप अपने घर में कढ़ाई में बिना किसी झंझट के आसानी से बना सकते हैं और ये एकदम करारी खस्ता बनेंगी और आपको बहुत पसंद आएगी। एकदम मुंह में घुल जाने वाली फ्रेश नान खटाई आप अपने घर बना सकते हैं और आप और आपके बच्चे इसका लुत्फ़ उठा सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं नान खटाई। नान खटाई बनाने के लिए आपको सबसे पहले गहरा बर्तन ले लेना है। तो मैंने यहाँ कांच का बड़ा बोल लिया है और ये मैंने लिया है पचास ग्राम घी। घी का रेशो हमने इस कप से सेट किया है। तो घी आपको ना ही मेल्टेड लेना है और ना ही सॉलिड जमा हुआ लेना है। रूम टेम्परेचर पर पिघला हुआ घी लेना है। जैसे ये सॉफ्ट दानेदार घी है, ऐसा ही घी आपको लेना है। तो इस घी को हम इस कटोरे में ट्रांसफ़र कर देंगे। सारा घी हम अच्छे से उंगली से निकाल देंगे। अब उसी कप से हम ले रहे हैं चीनी पिसी हुई। तो ये मैंने घर पे मिक्सी में पीस ली थी। अगर आपके पास पहले से मार्केट वाली पिसी हुई चीनी है तो आप वो भी डाल सकते हैं। अब इस बिस्कर की मदद से हम इसे तब तक फेंटेंगे जब तक इसका टेक्सचर एकदम क्रीमी वाइट कलर का ना हो जाए, एकदम फोम जैसा ये हो जाएगा। तो आपको इस तरह फेंटते रहना है। इसे फेंटने में आपको कम से कम तीन से चार मिनट लगने वाले हैं। आपके पास बीटर है तो आप उससे भी फेंट सकते हैं। और ये देखिए एक से दो मिनट में ही इसका कलर चेंज हो चुका है, एकदम क्रीमी। और जैसे जैसे मैं फेंटती जा रही हूँ ये और भी ज़्यादा क्रीमी और वाइट होता जा रहा है। इसे फेंटते हुए मुझे एक से दो मिनट हो चुके हैं और एक दो मिनट अभी मैं और फेंटूंगी, लेकिन जैसे जैसे फेंटती जा रही हूँ इसका कलर और टेक्सचर बदलता जा रहा है, ये आप देख सकते हैं। अब मैंने इसको पूरी तरह फेंट के तैयार कर लिया है। पूरी तरह फेंटने के बाद इसका टेक्सचर क्रीमी वाइट और फोम के जैसा हो गया है। तो इसे साइड में रखते हैं, चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ आपको एक बड़ा बर्तन लेना है। आपके पास बड़ी कढ़ाई है तो आप वो ले सकते हैं, या बड़ी भगोनी वगैरह आप लेना चाहें तो वो भी ले सकते हैं। तो मैंने ये कढ़ाई ली है, इसमें ये होल्डर रख दिया है। अब आठ से दस मिनट के लिए हम इसे ढककर प्री हीट के लिए छोड़ देंगे और गैस का फ्लेम एकदम लो कर देंगे। तो कढ़ाई हमने प्री हीट के लिए रख दी है। अब चलते हैं नान खटाई की तरफ। तो ये हमने घी और चीनी को अच्छे से फेंट दिया था। तो अब हम इसमें डालेंगे उसी कप से एक कप Maida. तो ये लिया हमने Maida. मैदे को हमें ऐसे ही सीधा कप से नहीं डालना है, हमें एक चलनी लेनी है। उस चलनी में ये Maida डालेंगे।
इस तरह आप चलनी से Maida डालेंगे तो एक एक कण अच्छे से मिक्स होगा और नान खताई बहुत ही स्वादिष्ट और क्रिस्पी बनेंगी। तो ये हमने Maida डाल दिया और ये एक कप लिया है हमने सूजी। आप Maida की जगह आटा भी ले सकते हैं, चावल का आटा भी ले सकते हैं। और अब हम डाल रहे हैं इसमें बेकिंग पाउडर। तो इन तीनों को छलनी में डाल के अच्छे से आपको छानना है, बिना छाने आपको नहीं डालना है। आपको एक बार याद दिला देती हूँ, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर किया कीजिए। तो हमने यहाँ तीनों को छान लिया है। अब इसका हम एक डो तैयार कर लेंगे। इसे आपको गूंदना नहीं है, इसका आपको हल्के हाथों से इकट्ठा करके डो बना लेना है। अगर आपको लगे ये डो पतला है तो आपको थोड़ा सा Maida और मिक्स कर देना है। अगर टाइट लगे तो थोड़ा सा घी आपको डाल देना है। इसमें दूध या पानी का यूज बिल्कुल नहीं करना है। तो देखिए कितने बढ़िया से ये इकट्ठा हो गया है, ना तो इसमें कुछ घी ज़्यादा है और ना ही Maida कम है। तो ये देखिए बड़ी आसानी से एकदम सॉफ्ट और बढ़िया डो बनकर तैयार हुआ है। अभी इसे हाथों में लेके गोल गोल घुमा लेना है जिससे ये इकट्ठा अच्छे से हो जाए। तो अब ये डो बनकर बिल्कुल तैयार है। इसे हम अब रख देते हैं साइड में। इससे पहले एक और काम कर लेते हैं। उसके लिए आपको एक प्लेट लेनी है। तो मैंने यहाँ ये स्टील की प्लेट ली है। इसे हम अब सिल्वर फॉइल से कवर कर देंगे, जिससे नान खताई बनाते टाइम ये जले नहीं और नान खताई भी अच्छे से बन के तैयार हो। तो अगर आपके पास सिल्वर फॉइल नहीं है तो आप बटर पेपर ले सकते हैं। सिल्वर फॉइल और बटर पेपर ये दोनों ही नहीं है तो आप इडली स्टैंड लीजिए। उसे घी से ग्रीस करने के बाद आप नान खताई अच्छे से बेक कर सकते हैं। तो फॉइल हमने लगा लिया है, ऊपर से हमने घी से इसे अच्छे से ग्रीस कर दिया है और इसे हम साइड में रख देते हैं। अब हम नान खटाई बना लेते हैं। इसके लिए या तो आप एक स्पून ले लें, उसके हिसाब से आप नान खटाई बना सकते हैं, सेम साइज आए। अगर आप हाथों से बराबर क्वांटिटी में मिश्रण लेके नान खटाई बना सकते हैं तो मैं हाथों से मिश्रण लूँगी और इसी से बनाते जाऊँगी। तो इस तरह से आपको नान खटाई बनानी है। हाथों के बीच घुमाते हुए हल्के हाथ से आपको हथेलियों के बीच थोड़ा सा दबा देना है, जिससे नान खटाई का शेप और साइज अच्छा बन के तैयार हो। और देखिए थोड़ा सा मिश्रण लेकर इस तरह घुमाते हुए हथेलियों के बीच में आपको दबाते हुए दूसरी नान खटाई भी हमने बना ली है। इसी तरह सारी नान खटाई हम तैयार कर लेंगे। तो ये लीजिए, अभी इसी प्लेट में हमने छः नान खटाई बनाई है।
नान खटाई को आपको दूर रखना है क्योंकि अब ये फूलेंगी तो बड़ा साइज हो जाएगा इनका। ऊपर से मैं पिस्ते से गार्निश कर रही हूँ। आप चाहो तो बादाम, काजू, कोई भी ड्राई फ्रूट्स आप ले सकते हो। इस मिश्रण में भी आप ड्राई फ्रूट डाल सकते हो अगर आप पसंद करते हो तो। तो नान खटाई को हमने गार्निश कर दिया है। अब चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पे हमने पहले से ही कढ़ाई प्रीहीट के लिए छोड़ रखी थी और ये बहुत अच्छी गर्म हो चुकी है। अब इस प्लेट को हम इस कढ़ाई में रख देंगे 20 से 25 मिनट के लिए। तो डिपेंड करता है आपने जो बर्तन लिया है उसका तला मोटा है या पतला, उसी हिसाब से आपकी नान खटाई बन के तैयार होंगी। आप बीच में एक बार चेक ज़रूर कर लें ढक्कन उठा के। तो यहाँ 20 से 25 मिनट हो चुके हैं और ये देखिए कितनी बढ़िया नान खटाई बन के तैयार हुई हैं। आप इनका साइज भी देख सकते हैं, शेप भी देख सकते हैं। और इनको अब हम निकाल लेते हैं। तो ये लीजिए एकदम खस्ता करारी मुंह में घुल जाने वाली नान खटाई। आप कभी भी इसे बना सकते हैं, इसका लुत्फ़ उठा सकते हैं। दोनों तरफ से ये नान खटाई बहुत ही बढ़िया सिककर तैयार हुई है, बिना ओवन के कढ़ाई में और बिना किसी झंझट के आप आसानी से बना सकते हैं। और ये देखिए तोड़ने के बाद भी अंदर से कितनी खस्ता क्रिस्पी बनी है। तो ये मैं दोबारा भी आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए स्वाद में तो आप पूछे ही मत, ये बहुत ही स्वादिष्ट बनेंगी और आप कभी भी इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं त्योहारों पे, मेहमान आए तब। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें।